हेलो फ्रेंज मैं हूँ योगेता, वेलकम टू आचानल भारतिय संस्कृती में शादी के बाद हर महिला पाउ में बिच्छिया पहनना शुरू कर देती है आमतोर पर हर महिला पाउ की दूसरी या तीसरी उंगली में बिच्छिया पहनती है यानि की अंगूठे की बगल वाली उंगली में बिच्छिया पहना जाता है आज कल ये फैशन का चलन भी है अकसर बिच्छिया पहनना भारतिय संस्कृती से जोड़ा जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि बिच्छिया पहनने पर हमारे स्वास्ते पर भी असर पड़ता है आए जानते हैं आज के इस वीडियो में कि बिच्छिया पहनने का क्या वेग्यानिक कारण है भारत विविदताओं का देश है यहां अलग-अलग धर्म और समुदाय के लोग इतने प्रकार की मानताओं का पालन करते हैं जो चौकाती भी है जिनके बारे में जानकर लगता है कि वाकई हमारे पूरवज आज के वक्त से जाधा विक्सत थे यहां पहने जाने वाले कपड़ों और आभुशनों से लेकर रिती रिवाजों तक सबका महतुपूर योगदान है ऐसा ही एक आभुशन है बिचिया जिसे महिलाएं अपने पैर की उंगलियों में पहनती है आपने कई औरतों को बिचिया पहने देखा होगा आमतोर पर औरते शादी के बाद बिचिया पहनती है लेकिन बिचिया पहनना अब फैशन में भी आ गया है तो बिना शादी के भी महिला बिचिया पहनना पसंद करती है आज के वक्त में जब समाज विक्सित हो रहा है तो कहीं औरते बिच्छियां को दख्यनूसी विचारधारा की उपज मानती है मगर उन्हें ये नहीं पता कि बिच्छियां सिर्फ माननताओं यरीती रिवाजों का पालन करने के लिए नहीं पहना जाता इसका वैग्यानिक कारण भी है जिससे जान लेना हर औरत के लिए बेहत जरूरी है माना जाता है कि पैर की दूसरी उंगली की नसे सीधे दिल और महलाओं के गरभाशिस जुड़ी रहती है ऐसे में जब इस उंगली पर विच्छियां से दबाव पड़ता है तो नसे भी दबती है जिससे नसों में खून का संचार सुचार्य धंग से चलता है ये बिच्छिया एक्यू प्रेशर का काम करती है इस तरह महलाओं का ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है और यूटरस तक जाने वाला खून भी सही धंग से बहता है जिससे महावरी में कोई समस्या पैदा नहीं होती जिन महलाओं को आन्यमित पीरियट्स की शिकायत होती है उनके लिए भी बिच्छिया पहनना बेहत अच्छा होता है रक्त को प्राण माना गया है इसने कहते हैं कि महलाओं के प्राण अंगूटे से लेकर गुजरते है ऐसे में उसे संचालित रखना बेहत जरूरी है आपने हमेशा देखा होगा कि बिच्छिया सिर्फ चान्दी की ही पहनी जाती है सोने की बिच्छिया औरते नहीं पहनती है इसके पीछे भी खास कारण है सोने को देवी लक्षमी का रूप माना जाता है ऐसे में औरते कमर के नीचे सोने से बना कोई आपोशन नहीं पहनती है क्योंकि वो देवी का अपमान माना जाता है दूसरा कारण ये भी है कि सिल्वर को विदुत का सुचलक मन जाता है चांदी धर्ती की पोलर उर्जाओं को सोक कर हमारे शरीर में पहुचाती है इस तरह से इस उर्जा का हमारे पूरे शरीर में संचार होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि दोनों पैरों में बिच्चिया पहणने से महिलाओं का हॉर्मोनल सिस्टम सही रूप से काम करता है इसके अलावा बिच्चिया पहणने से थाइरोइड की संभावना कम हो जाती है बिच्चिया एक्यू प्रेशर उपचार पद्दी पर कारे करती है जिससे शरीर के निचले अंगों के तंत्र का तंत्र और मास्पेशिया सबल रहती है इसके अलावा बिच्या एक खास नस्थ पर प्रेशर बनाती है जो कि गर्भाशे में समुचित रक्संचार प्रवावित करती है इस प्रकार बिच्या औरतों की गर्भ धारन शम्ता को स्वस्थ रखता है क्या आप जानते हैं कि मचली की आकार की बिच्या सबसे जादा असरदार मानी जाती है मचली का आकार मतलब बीच में गोलाकार और आगे पीछे नोकदार हो महिलाओं को हमेशा चांदी की बिच्या पहने चाहिए सोनी की बिचिया शारेरिक गर्मी का संतुलन खराब करके रोगुदपन कर सकती है तो अगर अब आप बिचिया खरीदने जाए तो इन चीजों का खास खयाल रखें तो दोस्तों हमारे आज के इस वीडियो में इतना ही उमीद करती हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा हमें कमेंट में जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना खूले